हेलो गाइज, आपका हमारे YouTube channel Technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video me ham sbi bank account me nominee add karna सीखेंगे। Guys agar aapka sbi में अकाउंट है और अगर आप बिना बैंक जाए ही घर बैठे अगर आप उस अकाउंट में नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो कैसे आप नॉमिनी को ऐड करेंगे, यही आज के इस video में हम जानेंगे। तो Guys agar aap janna chahte hain ki sbi bank account me nominee kaise add kare to aaj ka ye video aapke liye kaphi helpful hoga. तो Guys aap YONO sbi application की मदद से sbi bank account me nominee add कर सकते हैं। तो Guys YONO sbi से अपने बैंक अकाउंट में नॉमिनी ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको जो योनो sbi का एप्लीकेशन है उससे ओपन कर लेना है। और Guys agar आपका योनो sbi में रजिस्ट्रेशन किया हुआ नहीं है, अगर आप कभी भी योनो sbi application को यूज नहीं किए हैं तो आपको पहले योनो sbi में रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो आप योनो sbi में कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे इसका वीडियो हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं और उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वह वीडियो देखकर जान सकते हैं कि आपको योनो sbi में किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है। और Guys agar aap YONO sbi को पहले से ही यूज करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो लेना है। इस एप्लीकेशन में लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट्स, तो यहाँ पर आपको अकाउंट्स के इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। अकाउंट्स के इस ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका एक एरो है, तो यहाँ पर आपको इस एरो के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। इस एरो के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका नीचे एक ऑप्शन है व्यू नॉमिनी डिटेल्स, और व्यू नॉमिनी डिटेल्स के बाद यहाँ पर आपको एक पेंसिल का आइकन मिलेगा। तो Guys यहाँ पर आपको इस पेंसिल के आइकन में क्लिक कर देना है। इस पेंसिल के आइकन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आपके बैंक अकाउंट में नॉमिनी ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो Guys अब आप किसे नॉमिनी में रखना चाहते हैं वह नॉमिनी नेम यहाँ पर आपको फिल कर लेना है। नॉमिनी नेम फिल करने के बाद यहाँ पर आपको उसके नीचे एक मिलेगा रिलेशनशिप विथ एप्लीकेंट। तो Guys आपका नॉमिनी के साथ जो भी रिलेशन है वह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। रिलेशनशिप सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है डेट ऑफ बर्थ। तो Guys नॉमिनी का जो भी डेट ऑफ बर्थ है वह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका है नॉमिनी एड्रेस वन और नॉमिनी एड्रेस टू। तो Guys यहाँ पर आपको नॉमिनी एड्रेस वन और टू में यहाँ पर आपको नॉमिनी का एड्रेस जो है वह डाल लेना है। सारा डिटेल्स डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कंफर्म का। तो Guys यहाँ पर आपको कंफर्म के इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म के इस ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको ओके में क्लिक कर देना है। तो जैसे आप ओके में क्लिक कीजिएगा तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो Guys वह ओटीपी यहाँ पर आपको डाल लेना है।
ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का। तो Guys यहाँ पर आपको सबमिट के इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो Guys जैसे आप सबमिट के इस ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो आपके बैंक अकाउंट में नॉमिनी जो है सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। तो Guys इस तरह से आप बहुत ही आसानी से घर बैठे अपने SBI bank account में नॉमिनी को ऐड कर सकते हैं। तो Guys I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।